हेलो दोस्तों, मैं संदीप मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल S.M.CLASSES में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे cockroach से जुड़े हुए MCQ की, जो कि आपके UP, TGT, PGT, biology, BHU BSc nursing, BHU BSc AG, BHU BSc और इसी के साथ साथ आपके आने वाले NEET एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। इस वीडियो में मैंने cockroach से जुड़े हुए जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ हैं जो कि प्रीवियस ईयर आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चन को इस वीडियो में इंक्लूड किया हुआ है। तो आप सभी क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा और जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको लगते हैं, आपको नहीं पता है, उसको नोट करते चलिएगा। इसके पहले रैबिट और अर्थवार्म के MCQ से रिलेटेड वीडियो भी मैंने अपलोड कर रखे हैं। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उस लिंक पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, cockroach का वैज्ञानिक नाम होता है। तो cockroach का वैज्ञानिक नाम है Periplaneta americana. तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड। चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। क्वेश्चन नंबर टू है, कीटों की प्रमुख पहचान का लक्षण है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड है, तीन जोड़ी टांगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, निम्न में से कौन से दो साधारण भारतीय cockroach हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर, Periplaneta americana व ब्लाटा ओरिएंटेलिस। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है, तो आप इस क्वेश्चन को याद रखिएगा या फिर इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर है, कीट वर्ग का मुख्य लक्षण है। तो जैसा कि पीछे हम लोगों ने देखा था, कीट वर्ग का जो मुख्य लक्षण है तीन जोड़ी जोड़ीदार टांगे। तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन टू। क्वेश्चन नंबर फाइव है, Periplaneta नाम देने वाले वैज्ञानिक थे। तो Periplaneta नाम देने वाले वैज्ञानिक थे बर्मिस्टर। राइट ऑप्शन है option third. Question number six है, cockroach की टर्गम किस से पार्श्व में जुड़ा होता है? तो cockroach की जो टर्गम होती है वो प्लूरॉन से जुड़ी होती है। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन है, cockroach के सिर में नेत्रों के बीच नीचे की ओर तक फैली प्लेट का नाम। तो आपको बता दें, cockroach के सिर में नेत्रों के बीच फैली हुई प्लेट का नाम है फ्रॉन। राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड। क्वेश्चन नंबर एट है, cockroach के कंकाल के पृष्ठ तल पर पाए जाने वाली प्लेट कहलाती है। तो cockroach के कंकाल के पृष्ठ तल पर पाए जाने वाली प्लेट को हम कहते हैं टर्गम। राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड। क्वेश्चन नंबर नाइन है, टर्गम का बाहरी भाग cockroach में मुड़कर किससे जुड़ जाता है? तो ये जुड़ता है प्लूरा से। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड।
आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन है, cockroach के मैंडिबल होते हैं। तो cockroach का जो मैंडिबल है यह छोटे पीसने वाले दांत होते हैं। तो आपका राइट ऑप्शन है option first. Question number eleven है, cockroach के सिर को उसकी स्थिति के आधार पर कहते हैं। तो cockroach के सिर को उसकी स्थिति के आधार पर कहते हैं हाइपोग्नेथस। राइट ऑप्शन है option third. Question number twelve है, मादा cockroach के उदर पर दिखाई देने वाली स्टर्नम की संख्या होती है। तो आपको बता दें कि मादा cockroach के उदर पर दिखाई देने वाली जो स्टर्नम है उसकी संख्या होती है सात। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, Periplaneta के जिह्वा समान रचना को कहते हैं। तो cockroach में जो जिह्वा समान संरचना होती है उसको हम बोलते हैं हाइपोफैरिंक्स। तो आपका राइट ऑप्शन है option second. Question number fourteen है, cockroach की निम्न रचना निचला होठ कहलाती है। तो आपको बताना है कि cockroach में कौन सी रचना को लोअर लिप कहते हैं। तो दोस्तों बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन कई बार पूछा हुआ है। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है option second labium. Question number fifteen है, cockroach के पंख मुख्य रूप से क्या कार्य करते हैं? तो आपको बता दें कि जो cockroach के पंख हैं यह मुख्य रूप से खतरे से बचाते हैं। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, Periplaneta americana किस बात से ब्लैटा ओरिएंटेलिस से भिन्न है? तो आपको बता दें कि ये दोनों आपस में भिन्न है विकसित पंख के कारण। तो Periplaneta americana का जो पंख होता है वो बहुत विकसित होता है। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, cockroach की टांग में कितने खंड पाए जाते हैं? तो आपको बता दें कि cockroach की टांग में कुल पाँच खंड पाए जाते हैं। तो आपका राइट ऑप्शन है option second. Question number eighteen है, अविकसित पंख पाए जाते हैं। तो अविकसित पंख पाए जाते हैं ब्लैटा में। राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, अमीबा के कुटपात किसके समान होते हैं? तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट, cockroach की टांग के समान। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, cockroach में प्लेंटुली कहाँ स्थित होती है? तो प्लेंटुली पाए जाते हैं प्रीटार्सस में। राइट ऑप्शन है option first. Question number twenty one है, cockroach की टांग में सबसे फूला हुआ भाग होता है। तो आपको बता दें cockroach की टांग में जो फूला हुआ भाग होता है उसको बोलते हैं हम कॉक्सा। राइट ऑप्शन है option second. Question number twenty two है, cockroach में एरोलियम सहायक होते हैं। तो cockroach में एरोलियम सहायक होते हैं प्रचलन में। राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन है, नर व मादा cockroach की पहचान का मुख्य लक्षण है। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन कई बार पूछा हुआ है। तो इन दोनों में पहचान करने का अंतर है गुद स्टाइल। तो आपको बता दें कि जो मेल cockroach होता है उसके नाइन्थ सेगमेंट पर एनल स्टाइल पाया जाता है, जबकि फीमेल में एनल स्टाइल नहीं पाया जाता और इसी के कारण हम इन दोनों में डिफरेंस समझ सकते हैं।
आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की ओर। क्वेश्चन नंबर 24 है, गुदा स्टाइल यानी कि एनल स्टाइल पाया जाता है। तो अभी पीछे मैंने बताया था कि जो एनल स्टाइल है वो पाया जाता है नर कॉकरोच में, तो आपका राइट ऑप्शन है option third. Question number 25 है, देहखंड किसमें निश्चित एवं स्पष्ट हो? तो अगर चारों ऑप्शन में देखा जाए तो कॉकरोच में देहखंड स्पष्ट होती है।
है।
राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर। क्वेश्चन नंबर 26 है, कॉकरोच में श्रवणकारी रचनाएं कहाँ स्थित होती है? तो कॉकरोच में जो श्रवणकारी रचनाएं होती है वो पाई जाती है गुदीय सरकाई पर। राइट ऑप्शन है option four. Question number 27 है, मादा कॉकरोच में गाइनोवेल्वुलर प्लेट्स किसका रूपांतरण है? तो यह सातवें स्टर्नम का रूपांतरण माना जाता है, तो राइट ऑप्शन है option second. Question number 28 है, ग्रंथ ग्रंथियां पाई जाती हैं। तो ये दोनों में पाई जाती हैं, मतलब नर में भी पाई जाती है, मादा में भी पाई जाती है, तो राइट ऑप्शन है option third. Question number 29 है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कॉकरोच का कंकाल बना होता है। तो कॉकरोच का कंकाल और जितने भी आर्थ्रोपोड्स हैं उनका जो एक्सोस्केलेटन है वो बना होता है काइटिन का, तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड। क्वेश्चन नंबर 30 है, कॉकरोच एवं अन्य कीटों का वह कंकाल किसका बना होता है? तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि कॉकरोच व जो अन्य कीट है जो कि आर्थ्रोपोड्स में आते हैं उनके बाह्य कंकाल बने होते हैं काइटिन के, तो राइट ऑप्शन है option third. Question number 31 है, कॉकरोच के किस भाग में पूर्ण विकसित अंतः कंकाल तथा बाह्य कंकाल दोनों पाए जाते हैं? तो आपको बता दें कि कॉकरोच के सिर वाले भाग में एक्सोस्केलेटन और इंडोस्केलेटन दोनों विकसित होते हैं, तो आपका राइट ऑप्शन है option first. Question number 32 है, कॉकरोच की देह गुहा कहलाती है। तो आपको बता दें कि जो कॉकरोच की देह गुहा होती है यानी कि जो सिलोम होती है उसे हम बोलते हैं हीमोसील। राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर। क्वेश्चन नंबर 33 है, कॉकरोच की देह भित्ति की बाहरी सतह पर कौन सी कोशिकाएं मोम स्रावित करती हैं? तो आपका राइट ऑप्शन है option second oenocyte. Question number 34 है, कॉकरोच के वसा पिंडक में उपस्थित होता है। तो कॉकरोच के वसा पिंडक में ओइनोसाइट्स, माइसोसाइट्स, ट्रोफोसाइट्स ये सभी होते हैं, तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 35 है, कॉकरोच में हिपैटिक सिका किससे निकलते हैं? तो ये निकलते हैं मध्य आंत से, तो आपका राइट ऑप्शन है option third. Question number 36 है, कॉकरोच के लार में कौन सा एंजाइम होता है? तो इसके लार में होता है एमाइलेज, तो आपका राइट ऑप्शन है option second. Question number 37 है, कॉकरोच की लार ग्रंथियां खुलती हैं। तो कॉकरोच की लार ग्रंथियां खुलती हैं लेबियम पर, राइट ऑप्शन है option third. Question number 38 है, कॉकरोच के मुख उपांग उपयोजित होते हैं। तो कॉकरोच के जो माउथ पार्ट है वो उपयोगी होते हैं काटने व चबाने के लिए, तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड।
क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, cockroach होता है, तो cockroach होता है सर्वभक्षी, तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, ऐसे जंतु जो कार्बनिक पदार्थ, मृत कीट व स्वयं की निमोचित क्यूटिकल का सेवन करें कहलाते हैं। तो ऐसे जंतु जो कि कार्बनिक पदार्थ, मृत कीट व स्वयं की निर्मोचित क्यूटिकल का सेवन करते हैं उन्हें हम कहते हैं भंगी स्क्वेंजर। तो राइट ऑप्शन है option second. Question number forty one है, cockroach में भोजन पीसने का कार्य कौन करता है? तो cockroach में भोजन पीसने का कार्य करता है गिजर्ड। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, cockroach की आहार नाल में किस भाग में क्यूटिकल का अंतर्वलन पाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर, अग्र व पश्च भाग में। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, cockroach में गिजार्ड का भीतरी स्तर स्तरित होता है। कहने का मतलब है कि cockroach में जो गिजार्ड वाला भाग होता है तो उसका जो भीतरी लेयर होता है वह किस लेयर से कवर्ड होता है? तो यह कवर्ड होता है क्यूटिकल के द्वारा। तो राइट ऑप्शन है option first. Question number forty four है, cockroach में सर्वाधिक पाचन होता है। तो cockroach में सर्वाधिक पाचन होता है क्रॉप में। राइट ऑप्शन है option first. Question number forty five है, cockroach में ऑक्सीजन ऊतकों में किसके द्वारा पहुंचाई जाती है? तो आपको बता दें cockroach में ऑक्सीजन ट्रैकिया के द्वारा पहुंचाई जाती है। तो आपका राइट ऑप्शन है option second. Question number forty six है, खरगोश तथा cockroach की ट्रैकिया में क्या समानता होती है? तो आपको बता दें कि खरगोश तथा cockroach की जो ट्रैकिया होती है दोनों की दीवारों में कठोरता रहती है जिससे कि वह पिचकती नहीं है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, cockroach की एलरी पेशियाँ किससे संबंधित है? तो cockroach की एलरी पेशियाँ संबंधित है हृदय से। तो आपका राइट ऑप्शन है option second. Question number forty eight है, cockroach में कितने जोड़ी श्वास छिद्र यानी कि स्पाइकेरिल होते हैं? तो आपको बता दें cockroach में दस जोड़ी श्वास छिद्र होती हैं। तो राइट ऑप्शन है option four. Question number forty nine है, cockroach में ऊतकों तक ऑक्सीजन का वहन किससे होता है? तो cockroach में ऊतकों तक ऑक्सीजन का वहन होता है ट्रैकियल नाल द्वारा। राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, cockroach के रक्त में ही हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता क्योंकि? तो आपको बता दें कि cockroach के रक्त में हीमोग्लोबिन इसलिए नहीं पाया जाता क्योंकि ऑक्सीजन को सीधा ऊतक में ले जाने के लिए अन्य विधियां होती हैं। तो इसलिए आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन है, cockroach के प्रथम हृदय कक्ष में निकलने वाली रक्तवाहिनियों का नाम बताइए। तो इसकी रक्तवाहिनियों का नाम है एंटीरियर ओर्टा। राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर. Question number fifty two है, cockroach में हृदय में कितने वेस्म होते हैं? तो cockroach के हृदय में कुल तेरह वेस्म होते हैं। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड।
चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 53 है, कीटों का रुधिर होता है, यानी कि यह किस टाइप का ओपन टाइप होता है या फिर क्लोज टाइप होता है। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड, खुले प्रकार का होता है। क्वेश्चन नंबर 54 है, cockroach का हृदय कैसा होता है? तो cockroach का हृदय होता है लंबवत एवं मणिकामय। राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड। क्वेश्चन नंबर 55 है, cockroach के हीमोलिम्फ का रंग होता है। तो cockroach के हीमोलिम्फ का रंग होता है रंगहीन। राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर। क्वेश्चन नंबर 56 है, कार्यविधि के आधार पर cockroach का हृदय होता है। तो cockroach का हृदय होता है न्यूरोजेनिक। राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर 57 है, cockroach का मुख्य उत्सर्जी पदार्थ होता है। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो cockroach का मुख्य उत्सर्जी पदार्थ होता है यूरिक अम्ल। तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड। क्वेश्चन नंबर 58 है, cockroach की मैलपीघी नलिकाओं का कार्य है। तो cockroach की मैलपीघी नलिकाओं का कार्य है उत्सर्जन। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड. क्वेश्चन नंबर 59 है, cockroach में उत्सर्जी अंग होते हैं। तो cockroach में उत्सर्जी अंग होते हैं मैलपीघी नलिकाएं। राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर। क्वेश्चन नंबर 60 है, cockroach की तंत्रिका रज्जु होती है। तो cockroach की तंत्रिका रज्जु जो होती है वो होती है दोहरी, अधर एवं ठोस। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर 61 है, एकडायोसोन का स्रावण कहाँ से होता है? तो एकडायोसोन का स्रावण होता है प्रोथेरिसिक ग्रंथि से। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर 62 है, cockroach में लैंगिक आकर्षण हेतु सहायक है। तो cockroach में लैंगिक आकर्षण हेतु जो सहायक होता है रासायनिक पदार्थ, उसे हम बोलते हैं फेरोमोन्स। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड। क्वेश्चन नंबर 63 है, रेहबडोम कहाँ पाया जाता है? तो ये पाया जाता है तिलचट्टे की आंख में। तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर। क्वेश्चन नंबर 64 है, cockroach में निर्मोचन के पश्चात कॉर्नियल लेंस स्रावित करने वाली कोशिका का नाम बताइए। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर, कोनिडजन कोशिका। क्वेश्चन नंबर 65 है, नेत्रांशक कहाँ पाए जाते हैं? तो आपको बता दें नेत्रांशक पाए जाते हैं कीटों की आंख में। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड. क्वेश्चन नंबर 66 है, cockroach में संयुक्त नेत्र में पाए जाने वाला रचनात्मक इकाई का नाम। तो आपका राइट ऑप्शन है option third, ommatidia. Question number 67 है, cockroach में कैसी दृष्टि होती है? तो cockroach में मोज़ेक दृष्टि होती है। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट. क्वेश्चन नंबर 68 है, ओमेटीडिया किसके नेत्र की इकाई होती है? तो जो ओमेटीडिया है यह कीटों में पाया जाता है।
तो ये आपका राइट ऑप्शन है option third. Question number 69 है, कीटों के नेत्र में एपोजिशन प्रतिबिंब कब बनता है? तो मैं आपको बता दूं कि जो एपोजिशन प्रतिबिंब होता है वह बनता है तेज प्रकाश में। तो आपका राइट ऑप्शन है option second. Question number 70 है, ऐसे अंडे जिनमें पीतक मध्य में तथा चारों ओर कोशिका द्रव्य होता है वे कहलाते हैं। तो उसे हम कहते हैं केंद्रक पीतक। राइट ऑप्शन है option first. Question number 71 है, cockroach में उथिका का निर्माण करती है। तो cockroach में उथिका का निर्माण करती है कोलेट्रल ग्रंथि। राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 72 है, cockroach में उथिका में संसेचित अंडे भरे होते हैं जिनकी संख्या होती है। तो संसेचित अंडे की संख्या होती है 16। तो आपका राइट ऑप्शन है option three. Question number 73 है, cockroach में अंडोद्भेदन में वयस्क बनने तक निर्मोचन कितनी बार होता है? तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट 10 से 12 बार। क्वेश्चन नंबर 74 है, cockroach का अंडा किस प्रकार का होता है? तो cockroach का अंडा होता है केंद्र पीतकी। राइट ऑप्शन है option second. Question number 75 है, लैंगिक द्विरूपता किसमें स्पष्ट होती है? तो लैंगिक द्विरूपता स्पष्ट होती है cockroach में। तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर। तो आइए cockroach से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। पहला कि cockroach में पैतृक रक्षण यानी कि पेरेंटल केयर नहीं पाया जाता। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि जब इन्हें भोजन नहीं मिलता तो भोजन न मिलने पर यह स्वयं की जाति का भक्षण करते हैं और इस लक्षण को हम बोलते हैं कैनेबेलिज्म। अगला पॉइंट है cockroach शब्द स्पेनिश शब्द कुकारेचा से लिया गया है। अगला पॉइंट है cockroach उष्णकटिबंधीय अफ्रीका का रहने वाला जीव है। नेक्स्ट पॉइंट है cockroach 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रति सेकंड 130 सेंटीमीटर तक दौड़ सकता है। और लास्ट पॉइंट है cockroach में गुणसूत्र की संख्या होती है 34 यानी कि 34। तो दोस्तों ये था हमारा cockroach से जुड़ा हुआ MCQ. आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर रिप्लाई करिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके लाइक और शेयर करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और अगले बार मेहनत करने में बहुत ही मज़ा आता है। तो किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यदि आप चाहते हैं कि cockroach से रिलेटेड मैं ट्रिक बनाऊं तो आप कमेंट करके बताइएगा, मैं ज़रूर इस पर ट्रिक बनाऊंगा। और आने वाले दिनों में मैं cockroach से रिलेटेड ये जितने भी क्वेश्चन हैं इन्हें मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में लाऊंगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।